Silviculture में अब हम लोग अगले तीन चैप्टर्स को देख लेते हैं। ये तीनों ही चैप्टर्स में बहुत सारी टर्मिनोलॉजी जो शब्द हैं वो यूज किए गए हैं और इनसे कुल मिला के कम से कम एक क्वेश्चन तो अपना निश्चित है कि एक क्वेश्चन तो आ ही जाता है। कितना भी घटिया पेपर आए, कैसा भी ख़राब आए, इनसे एक क्वेश्चन तो निकल ही आता है। तो कुल मिला के आज की क्लास आपको एक क्वेश्चन कंफर्म करके जाने वाली है। इन तीनों ही चैप्टर्स को देख लेंगे। इनमें पहला अपना चैप्टर्स आएगा influence of forest on their environment, कि फॉरेस्ट का उसके अपने चारों तरफ का जो पर्यावरण है उस पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। नेक्स्ट चैप्टर जो डिस्कस करेंगे वो है अपना ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। इसमें बहुत सारी टर्मिनोलॉजी ही है, उसी को मेनली पढ़ेंगे। और तीसरा रहेगा ट्री क्रॉप मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, इन तीनों को डिस्कस करेंगे। अब influence of forest on their environment में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा है? पहला डिस्कस किया था क्लाइमेटिक फैक्टर। इसमें क्या पढ़ा था कि क्लाइमेट जो है वो कैसे अपनी जो फॉरेस्ट वेजिटेशन है उसको कैसे प्रभावित कर रही है। फिर पढ़ा था एडेफिक फैक्टर, मिट्टी से जुड़े हुए फैक्टर, वो कैसे फॉरेस्ट को इन्फ्लुएंस कर रहा है, कैसे प्रभावित कर रहे हैं। टोपोग्राफिक फैक्टर और बायोटिक फैक्टर। तो अभी तक हम लोग चारों चैप्टर्स में यही डिस्कस किया था पिछले कि ये कैसे चारों फैक्टर अपनी फॉरेस्ट वेजिटेशन को प्रभावित कर रहे हैं। अब पढ़ेंगे कि फॉरेस्ट जो है वो कैसे इन चारों फैक्टर्स को इम्पैक्ट करेगा, क्योंकि ये भी तो कुछ छोड़ेगा, वापस बदले में देगा कुछ ना कुछ, तो ये कैसे प्रभावित कर रहा है। अब क्योंकि अपनी MPPSC जो है ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्ज़ाम है, तो इसमें केवल क्लाइमेटिक और एडेफिक से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं केवल उन्हीं को डिस्कस करेंगे हम लोग। इनको डिस्कस करने का अपने लिए कोई पर्पज़ बनता नहीं है। तो पहला फैक्टर इसमें influence of forest on their environment में डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट फैक्टर अपना आएगा क्लाइमेटिक फैक्टर, कि फॉरेस्ट जो है वो कैसे जो लोकल क्लाइमेट है उसको इम्पैक्ट देता है और माइक्रो क्लाइमेट डेवलप कर लेता है। अब फॉरेस्ट करता कैसे है, मान लेता हूँ कि यहाँ पर एक आपके पास खाली ज़मीन है, सोलर रेडिएशन है वो भी सीधी धड़ाम से आती है, यहाँ गिर जाती है। अगर यहाँ पर कोई छोटे से पौध वगैरह लगी हुई है तो उसे सीधे सीधे सनबर्न वगैरह जो हम लोग पढ़ चुके हैं क्लाइमेटिक फैक्टर में, वो इम्पैक्ट देगी। रेनफॉल हो रही है वो भी इस पर इम्पैक्ट देगी। हवा तेज़ चल रही है उसका भी प्रभाव पड़ रहा है इस पर। ज़मीन जो लॉन्ग वेव रेडिएशन है उसे छोड़ रही है, अगर ये फ्रॉस्ट लोकेलिटी में है तो यहाँ पर फ्रॉस्ट भी पड़ जाती है। ये सारी चीज़ें हम लोग क्लाइमेटिक में देख चुके हैं।
अब अगर यही हम यहाँ बड़ी वेजिटेशन कर दें, जहाँ फॉरेस्ट के जो ट्री हैं, बड़े-बड़े पेड़ हैं, इनकी जो कैनोपी है वो काफ़ी बड़ी है, डेंस है और इनने ऊपर से एक टाइप से फॉरेस्ट को कवर कर लिया। ये ऊपर की कैनोपी हो गई, यहाँ पर कुछ लोअर कैनोपी भी होगी, ऐसे दो तीन लेयर कैनोपी के बन जाते हैं। इसका रिजल्ट क्या रहा कि ये जो सरफेस है, सॉइल सरफेस है, ये ऑलमोस्ट कवर हो चुकी है। यहाँ से क्या अब कोई लॉन्ग वेव रेडिएशन निकल के जा पाएगा? नहीं। तो क्या इस रीजन में फ्रॉस्ट हो सकता है? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। ये जहाँ पर भी फॉरेस्ट वेजिटेशन है वहाँ फ्रॉस्ट, स्पेशली कौन सा, रेडिएशन फ्रॉस्ट। रेडिएशन फ्रॉस्ट तो होगा ही नहीं क्योंकि रेडिएशन का लॉस होता नहीं है। दूसरा, यहाँ जब भी अगर पाला पड़ा भी तो ये पेड़ है ऊपर से संभाल लेते हैं, तो ज़मीन पे जो देखो बड़े पेड़ इतने ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं देते हैं जितने छोटे पेड़ों पर पड़ता है। और छोटे पेड़ नीचे ऊपर से डबल लेयर ट्रिपल लेयर हो जाती हैं तो ये इन पर भी कोई फ्रॉस्ट पड़ता नहीं है, यानी कि ये फ्रॉस्ट यहाँ इस एरिया में पड़ना ख़त्म ही हो जाता है। दूसरा, सोलर रेडिएशन का जो इम्पैक्ट था प्लांट्स पे, अब यहाँ सोलर रेडिएशन जा रहा है वो कैनोपी में इनफिल्टर हो जाएगा, तो ज़मीन पे सोलर रेडिएशन नहीं पहुँच रहा है। जो यंग जनरेशन है या नए जो सेंसिटिव प्लांट है उन पर भी सोलर रेडिएशन का इम्पैक्ट क्या हो गया, जीरो। रेनफॉल है, बरसात जो है उसे हम देखेंगे कि बरसात ऊपर से आती है तो उसका भी यहाँ कोई खास इम्पैक्ट पड़ नहीं पाता क्योंकि वो भी ये डिफरेंट लेयर में पड़ के फंस जाती है। तीसरा, पेड़ जो है वो न केवल ऊपर के क्लाइमेटिक फैक्टर जो है उनको प्रभावित करेगी, यानी कि इस टाइप से जो पेड़ों की जो कैनोपी है वो एक टाइप से एक क्लोज अनब्रेकेबल, बिल्कुल एक दूसरे जुड़ी हुई कैनोपी की लेयर बना लेती है। इससे ऊपर से जो आने वाले फैक्टर्स हैं उनका जो प्रभाव है वो लगभग रुक सा जाता है। आपने हवा का प्रभाव देखा, अब हवा अगर फॉरेस्ट में घुसेगी तो वो अंदर ही फिल्टर फंसी रह जाएगी, तो हवा फॉरेस्ट के ऊपर से निकल जाती है, फॉरेस्ट में अंदर इंटर नहीं करती क्योंकि जो अंदर करी वो अंदर ही फंसी रह गई, यानी कि विंड का जो इम्पैक्ट है फॉरेस्ट ट्रीज पे वो भी लगभग ख़त्म, एंड he समझ लो उसे। तो ये सारे जो क्लाइमेटिक फैक्टर हैं वो फॉरेस्ट की वजह से बिल्कुल बदल जाते हैं। दूसरा जो मैन एडेफिक फैक्टर है उसमें क्या देखना है, जैसे इस फॉरेस्ट की जो पेड़ है उनकी मिट्टियाँ हैं, मिट्टी सॉरी जो पेड़ हैं उनकी नीचे जड़ें हैं, <clears throat> ये जड़ें मिट्टी में, मिट्टी में घुसेंगी और उसमें मिट्टी की जो है पोरोसिटी है, यानी कि पानी का इन्फिल्ट्रेशन है उसको बढ़ाएँगे, यानी कि पेड़ों की जितनी ज़्यादा जड़ें होंगी उतना ज़्यादा वहाँ की मिट्टी ज़्यादा पोरस होगी।
तो ये एक तो ये पोरोसिटी से वाटर इन्फिल्ट्रेशन, वाटर के अंदर इन्फिल्टर करने की प्रोसेस को बढ़ा देते हैं। दूसरा, ये पेड़ बहुत सारी पत्तियाँ झड़ाएंगे, ऑर्गेनिक मैटर, तो यहाँ पर मिट्टी की जो है उसका टेक्सचर, उसकी स्ट्रक्चर, उसका कंपोजिशन, उसका ऑर्गेनिक कंपोजिशन, वो सारी चीज़ें बदल देते हैं, उथल पुथल हो जाता है। इसका कहने का मतलब है कि कैसे फॉरेस्ट वेजिटेशन क्लाइमेटिक फैक्टर और एडेफिक फैक्टर को इम्पैक्ट देखिए। अब पहले अपने क्लाइमेटिक फैक्टर्स जो हैं उन्हें देख लेते हैं क्या क्या है। सोलर रेडिएशन है, टेम्परेचर है, विंड वेलोसिटी है, रेनफॉल, फ्रॉस्ट और ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट। इन सारी चीज़ों का हमें देखना है। अब इन्हें एक एक करके समझ लेते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें तो यहाँ पर है नहीं ऐसी कि इनमें होगा क्या। जैसे पहला फैक्टर अपना ले लेते हैं सोलर रेडिएशन। अब सोलर रेडिएशन के साथ क्या होने वाला है, सोलर रेडिएशन ग्राउंड लेवल पे पहुंच नहीं पाएगा क्योंकि वो ऊपर की कैनोपी लेयर से फिल्टर होके आने वाला है। तो जो सोलर रेडिएशन का हाई टेम्परेचर लो टेम जो इम्पैक्ट था जैसे इंसुलेशन का, जिससे होता था सन बर्न, वो यहाँ पर नहीं हो पाएगा। बस इतना अपने लिए काफ़ी है। टेम्परेचर जनरली अगर आप पेड़ों में जाओ, कभी आप हिमालय में घूमने जाओ तो जो उस रीजन में है उन्हें अगर सपोज देवदार का पेड़ है वो ना दिख रहा हो, लेकिन जैसे ही वो देवदार की लोकेलिटी में पहुंचेंगे टेम्परेचर अचानक से पाँच छः डिग्री धड़ाम से गिर जाता है, तो ठंडक सी आने लगती है। लोगों को समझ में आ जाता है कि यहाँ कहीं आसपास देवदार है, उसकी अपनी महक भी आ जाती है, स्मेल होती है हर प्लांट की, लेकिन वो एक पेड़ की इतनी वो ह्यूमिडिटी या लोकल टेम्परेचर मेंटेन कर देता है कि जैसे ही आप उस लोकेलिटी में जाते हो अकेले सीधे सीधे पाँच छः डिग्री टेम्परेचर गिर जाता है। तो जहाँ भी फॉरेस्ट वेजिटेशन है वहाँ टेम्परेचर चार पाँच डिग्री तो आराम से गिर ही जाता है। ये तो नॉर्मल है, इवन इससे नीचे भी जाता है। आप स्टैंडर्ड मान लो चार पाँच डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर गिर जाता है। इस चैप्टर में आपको करना भी यही है कि ये देखो कि कौन सी चीज़ कितनी गिर रही है, वो ख़त्म काम। टेम्परेचर कितना गिरेगा, चार से पाँच degree Celsius. Wind velocity, dense forest में तो विंड वेलोसिटी ख़त्म ही हो जाती है, लेकिन अगर ओवरऑल देख लिया जाए, जैसे आपने अपने खेतों के आसपास पेड़ अगर लगा दिए हैं तो वहाँ पर जो हवा है वो लगभग पंद्रह से बीस परसेंट कम हो जाती है। रेनफॉल पूरा का पूरा ये माइक्रो क्लाइमेट बना देता है, लोकल रेनफॉल होती रहती है यहाँ पर। फोर ओ क्लॉक जो रेनफॉल है, फोर, फोर ओ क्लॉक रेनफॉल, क्योंकि पेड़ क्या करेंगे पूरे दिन एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी छोड़ते हैं, शाम तक आते आते जैसी वो टेम ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है तो जब इसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है, अब इनने पानी इवापोरेट कर करके कर करके दोपहर के दो बजे सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है, उस टाइम पे एटमॉस्फेयर की रिलेटिव ह्यूमिडिटी पहुंचा दी इन्होंने सपोज 90 परसेंट। कब? दोपहर के दो पीएम पे, जब सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है। अब जैसे ही जैसे टेम्परेचर गिरेगा, अगर ये एवापोरेशन ना भी करें, टेम्परेचर गिरेगा तो एयर की जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है वो तो गिरने वाली है। मॉइस्चर इसमें पहले से ही ज़्यादा है तो टेम्परेचर गिरने से ये जो 90 है वो कहीं 100 होगी और फिर बाद में वो 100 के ऊपर चली जाएगी, यानी कि अपने आप एयर सेचुरेट होकर रेनफॉल होनी ही होनी है। तो चार बजे तक यहाँ रेनफॉल हो चुकी होती है, चार पाँच बजे जनरली हो जाती है। फ्रॉस्ट, ये तो पूरा फ्रॉस्ट फ्री कर दिया जाएगा। ग्रीन हाउस गैसेस, अब ग्रीन हाउस गैसेस में कौन कौन सी आती है? जैसे एक है मीथेन। फॉरेस्ट में अब फायर वगैरह लग जाए, कहीं फर्मेंटेशन की प्रक्रिया हो तो मीथेन निकलेगी, जनरली ये चीज़ें नहीं होती हैं। दूसरा अपना सी ओ टू है, ग्रीन हाउस गैस है। अब फॉरेस्ट वेजिटेशन जहाँ जाता है वो तो सी ओ टू को सिंक कर लेता है, वो तो सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो एक टाइप से ये ग्रीन हाउस तो उल्टा करेगा, ग्रीन हाउस को नहीं होने देगा। तो वहाँ पर अपना ये क्लाइमेटिक फैक्टर में जो रोल था वो। दूसरा, ग्रीन हाउस में अपन लोग क्या पढ़ते हैं? ये पढ़ते हैं कि ये अपनी अर्थ है, ये लॉन्ग वेव रेडिएशन छोड़ती है। यहाँ पर एटमॉस्फेयर में सी ओ टू और जो एच टू ओ है वो इसे एब्जॉर्ब करता है और रिफ्लेक्ट बैक करता है। फॉरेस्ट क्या करेगा, एक तो सी ओ टू को कंज्यूम कर देगा, हटा देगा, तो अगर रेडिएशन ये निकला तो वो निकल जाएगा, जिससे green house gas, green house impact ना पड़े। तो एक तो यहाँ काम करता है। दूसरा, ये लॉन्ग वेव रेडिएशन जो है वो निकल तब रहा है जब सरफेस खाली है। यहाँ पर जब पेड़ लगा दिए जाएंगे तो ये जो भी रेडिएशन निकलेगा वो यहीं पेड़ों में टकरा के यहीं पर नीचे ही नीचे रह जाएगा, वो आसानी से एटमॉस्फेयर में नहीं निकल पाता है। तो ये यहाँ पर भी ग्रीन हाउस को दो डबल इफेक्ट में ये रोक लेता है। क्लाइमेट फैक्टर में अपने ज़्यादा कोई डिस्कशन का है नहीं। नेक्स्ट फैक्टर अपना आ जाएगा एडेफिक, कि कैसे पेड़ जो हैं वो मिट्टी को या मिट्टी के जो फैक्टर्स हैं उनको प्रभावित करेंगे। अब इनमें कौन कौन से हैं, जैसे मिट्टी का कंपोजिशन क्या है, उसकी मॉइस्चर, मिट्टी में कितनी नमी है, उसकी स्ट्रक्चर क्या है, माइक्रोबियल एक्टिविटी और सॉइल इरोजन। इसे ऐसे समझ लेते हैं, मान लेते हैं कि कोई ढलान वाला रीजन है और यहाँ पर अपने पेड़ लगे हुए हैं। तो पेड़ क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर पेड़ है, ये ऊपर से जो पेड़ है इसकी पत्तियाँ गिरेंगी, पत्तियाँ गिर के यहाँ पर जो अपनी ज़मीन है उस पर गिरेंगी, तो यहाँ पर उनका होगा फर्मेंटेशन, सड़ेंगी गलेंगी, जो भी इनका होता है। इसका रिजल्ट क्या रहेगा, यहाँ की जो ऑर्गेनिक मैटर है, ऑर्गेनिक मैटर वो बढ़ेगा, मिट्टी की उत्पादक क्षमता बढ़ेगी।
एक तो ये काम किया इन्होंने। अब ये मिनरल्स जो हैं, कई बार बरसात होगी, ये मिनरल्स उसके साथ नीचे ज़मीन की तरफ चले जाएँगे। नॉर्मल एग्रीकल्चर क्रॉप में क्या होता है कि ये जो नीचे चले गए वो चलेगा। पेड़ की जड़ें क्या काफ़ी गहरी होती हैं, उसे फिर वापस एब्जॉर्ब कर लेंगे और फिर वापस रिसाइकल करेंगे। तो पहला काम रहा कि ये यहाँ पर जो मिट्टी है उसकी उत्पादक क्षमता इस टाइप से बढ़ाएँगे न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग करके। दूसरा है इनकी जो जड़ें हैं वो कुछ चट्टानें हैं उन्हें तोड़ेंगी, वहाँ से कुछ मिनरल्स रिलीज करेंगी और वो मिनरल्स को भी साइकिल में लेके आएँगी। यानी कि पुराने मिनरल्स उन्हें रिसाइकिल करेंगे, उन्हें उस सिस्टम से बाहर नहीं जाने देंगे, नए मिनरल्स को उसमें ऐड करेंगे। पेड़ हैं तो नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करेंगे। तो इस टाइप से वहाँ की मिट्टी की जो उत्पादन क्षमता है वो भी बढ़ती है। इसका जो सॉइल का कंपोजिशन है, पहले सपोज यहाँ केवल मिनरल्स से पेड़ जाएँगे तो लीफ लिटर मिल रहा है, उसमें जो भी पत्तियाँ हैं उनके पेड़ खुद डेथ हो गई तो उनका टिम्बर है वो सब वहाँ पर सड़ेगा गलेगा, तो वो उसकी जो कंपोजिशन है सॉइल का उसे चेंज करेंगे। इनकी रूट्स हैं वो कंटिन्यूस, देखो जैसे एक पेड़ लगा दिया यहाँ पर, उसकी रूट्स अंदर ज़मीन तक घुस गई, पेड़ अगर डेथ कर भी गया तो रूट्स तो नीचे ही रह गए। तो इस टाइप से जो कार्बन है, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, उसे बढ़ाएँगे। कार्बन का एक टाइप से फिक्सेशन का भी काम यहाँ चल रहा है। अगर यहाँ रन ऑफ हो रहा है पहाड़ी पे तो पेड़ जो है उस रन ऑफ को भी रोकने का काम करेंगे। तो इस टाइप से आपको बेसिक समझ में आ गई कि यहाँ पर जो सॉइल कंपोजिशन है उसे पेड़ अपने चेंज कर देंगे। कितना करेंगे ये अपने लिए मायने नहीं रखता इस एग्जाम में। सॉइल मॉइस्चर, बिल्कुल सॉइल मॉइस्चर को ये बढ़ा देंगे। क्यों? क्योंकि पहले अगर सपोज यहाँ रन ऑफ था वो सीधा धड़ाम से चला जाता था, पेड़ उसको रोकेंगे और उसका इनफिल्ट्रेशन बढ़ा देते हैं, जिससे यहाँ काफ़ी ज़्यादातर नमी जो है वो ज़मीन के अंदर रह जाती है। सॉइल स्ट्रक्चर चल बदलेंगे। माइक्रोबियल एक्टिविटी, देखो जो छोटे-छोटे माइक्रोब्स हैं जैसे कि केचुआ है, अर्थवॉर्म, और भी हैं नेमाटोड्स वगैरह हैं, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों टाइप के माइक्रोब्स हैं। इनके लिए क्या चाहिए? एक तो चाहिए ऑर्गेनिक मैटर, वो तो यहाँ मिल ही रहा है, पेड़ दे ही रहा है। दूसरा इन्हें चाहिए फेवरेबल टेम्परेचर और मॉइस्चर यानी कि नमी। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में इन्हें तीनों ही चीज़ें मिल रही हैं, ये मस्त तरीके से काम करते हैं। जबकि अगर अपन टेम्परेट फॉरेस्ट में मान लें तो ऑर्गेनिक मैटर तो उन्हें थोक में है, लेकिन दो बका की चीज़ें जो हैं वो उतनी सुटेबल नहीं है। इसलिए माइक्रोबियल एक्टिविटी अपनी ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, इनमें बहुत ज़्यादा होती है टेम्परेट के कंपेयर टू टेम्परेट। टेम्परेट में थोड़ा ही कम होती है। इसलिए क्वेश्चन भी ऐसे आते हैं कि क्यों ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल वाले जो उष्ण उष्णकटिबंधीय जो वन है उनमें जो बायोडाइवर्सिटी है वो ज़्यादा होती है कंपेयर टू जो शीतोष्ण या टेम्परेट वाले एरिया के फॉरेस्ट हैं उनके।
सॉइल इरोजन को समझ लेते हैं। इसे एक एग्जाम्पल भी ले लेंगे अपन। दो साल पहले की न्यूज़ थी कि आप लोगों ने शिमला सुना हुआ है, हिमाचल की कैपिटल है। शिमला में पानी की कमी पड़ गई थी, या फिर अपने जो हिमालय के जो अंदर के एरिया है वहाँ पर लोगों को कभी पानी की कमी नहीं पड़ती थी। होता क्या है, जैसे एक पहाड़ है, बहुत ऊँचा पहाड़ है, कोई गांव है जो यहाँ पर बसा हुआ है। ये गांव वालों के लिए या इस रीजन में जो एग्रीकल्चर हो रही है उसके लिए सोर्स क्या है, ये पहाड़ों से छोटे-छोटे झरने होते थे। ये झरने जो हैं इन्हें साल भर मॉइस्चर प्रोवाइड करवाते थे, ठीक है, स्प्रिंग। और यही झरने का जो पानी है वो धीरे-धीरे इकट्ठा होता था, बाद में नदियों में इकट्ठा होता था और अपनी जो पेरिनियल जो रिवर्स हैं, यानी कि जो सदाबहार नदियां हैं, सदा क्या बोलेंगे पेरिनियल्स को, जो भी है अपनी जैसे गंगा है, ऐसी नदियां जो साल भर चलती हैं, तो उनका एक मेजर सोर्स ये भी स्प्रिंग है। और ये जो पहाड़ों में जो गांव है वो उन्हें मॉइस्चर कहाँ से मिलता है, ये स्प्रिंग से। अगर आपको कभी जाना हो तो आपको बहुत अच्छी तरह से मिल जाएंगे। अब ये स्प्रिंग जो है इतने पहाड़ पे ये झरने आ कहाँ से रहा है, इनको पानी कहाँ से आ रहा है, उसका रीज़न है जब यहाँ, यहाँ पर पूरे पेड़ ही पेड़ लगे हुए हैं इसमें पहाड़ में, अगर यहाँ पर वर्षा हुई तो पेड़ क्या करते हैं कि यहाँ से जो पानी बह के नीचे जाने वाला था बरसात में, वो लगभग 80% के आसपास यहीं पर रोक लेंगे, ट्रैप कर लेंगे, और वो पानी क्या होगा, मिट्टी में अंदर चला जाएगा। अब मिट्टी में अंदर गया तो फिर पानी की जो फ्लो की स्पीड है वो तो ग्रेविटी से फोर्स कर रही, लेकिन वो मिट्टी के अंदर है तो स्पीड बहुत ज़्यादा बनती नहीं है। तो फिर ये पानी जो अंदर गया वो साल भर धीरे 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 करके निकलता रहेगा। इस टाइप से यहाँ के जो झरने हैं, स्प्रिंग है, वो लगभग साल भर इन्हें मॉइस्चर दे देते हैं, जिसमें इनका पानी का, खेतीबाड़ी का पूरा काम हो जाता है। दो साल पहले आप लोगों ने न्यूज़ सुनी होगी कि शिमला में पानी की किल्लत आ गई थी। अब वहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है कि ये जो पहाड़ है जहाँ पर अपनी ये जो फॉरेस्ट की वेजिटेशन थी, ये लोकल रेनफॉल भी कर लेते हैं, जिससे वो कुल मिला के ये है कि लोकल एक पानी का एक ट्रैप बन जाता है। उस रीजन में अगर हज़ार लीटर पानी गिरा, सौ बह गया, लेकिन नौ सौ जो लीटर है वो या तो ग्राउंड वाटर में कुछ फंस गया, कुछ ये पेड़ ट्रांसपिरेशन करके हवा में छोड़ देंगे, हवा पहाड़ पर थोड़ी और ऊपर चढ़ेगी, कंडेंस होकर पानी फिर बरसा देगी। तो पानी का एक रिजर्वायर बन गया, ये पानी वहीं पे फंसा रह जाता है। अब यहाँ पर हो क्या रहा है कि ये धीरे धीरे पानी नीचे आ रहा है, तो ये साल भर काम चलता रहेगा। पहाड़ों में हम लोगों ने करना क्या शुरू किया, डेवलपमेंट के नाम पे पेड़ों को काट दिया।
इससे दो चीज़ों का लॉस हुआ। जो भी ऊपर से बरसात हुई, सपोज हज़ार लीटर पानी बरसा, 900 सीधा का सीधा नीचे चला गया। अब इतना सारा पानी एकदम जाएगा इस रीजन में, क्योंकि पहाड़ हैं तो बादल फंस जाते हैं, तो रेनफॉल बहुत ज़्यादा टोरेंशियल होती है, बहुत ख़तरनाक होती है। मिट्टी लूज है क्योंकि हिमालय लूज मिट्टी से बना हुआ है, तो लैंडस्लाइड वगैरह की केस आएंगी, नदियों में उफान आता है, वो का सारे केस आएंगे। ये तो चलो झेल लोगे, दो तीन महीने का ही काम है। लेकिन क्योंकि पहाड़ों पे जब पानी जो है वो रुक नहीं रहा है, तो पहाड़ों के अंदर पानी नहीं जा रहा है, तो ये जो स्प्रिंग थे जिससे इनका पूरा पानी का खेती का काम चल रहा था, क्या वो स्प्रिंग बचेंगे? आंसर है नहीं। इसकी वजह से ऐसे रीजन जहाँ से हमने पहाड़ों से जंगलों को साफ़ कर दिया, उस रीजन में पानी की कमी आने लगी। यही वजह है कि शिमला वाले रीजन में जो पिछले हज़ारों सालों से कोई दिक्कत नहीं आई नहीं आई, अब उन्हें पानी की दिक्कत आने लगी। उन्हें नीचे से टैंकरों के थ्रू पानी पहुंचाया जा रहा है, क्योंकि वो पूरा इकोसिस्टम वो बर्बाद कर रहे हैं। इस चीज़ को एक बार और समझ लेते हैं कि पानी के रिजर्वॉयर कैसे काम करते हैं। जैसे ये एक इसका पर्पज़ ग्लोबल वार्मिंग से लिंक है कि कैसे टेम्परेचर बढ़ने के साथ अपना जो ओशियन का जो सी लेवल राइज हो रहा है उससे रिलेटेड चीज़ें हैं, उसे कभी बाद में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर बस मेरा पर्पज़ है कि कैसे एक लोकल जो रिजर्वॉयर बन रहा है, यानी कि टैंक बन रहा है पानी का, जो पानी को इकट्ठा करके रखता है। सपोज़ यहाँ हज़ार लीटर पानी है जो आया ज़मीन पर बरसात से, बहुत सारा जो पानी है वो पेड़ अपनी कैनोपी में फंसा लेंगे और बाद में उसे इवेपोरेट कर देंगे। ये हज़ार लीटर में कम से कम ये डेढ़ सौ से दो सौ लीटर जो पानी है वो विद इन दो तीन दिन में वापस एयर में छोड़ देंगे, यानी कि हवा का पानी वापस हवा में है। बकाया के का लगभग ये 600 लीटर के आसपास पानी है जो रन ऑफ होने नहीं देंगे। नीचे पत्तियां वगैरह हैं तो बरसात है वो बह नहीं पाता, पानी धीरे धीरे इनफिल्टर हो जाता है। अब ये भी इनफिल्टर है, ये इसको भी पानी को आसान नहीं होता कि सीधा जाके ग्राउंड वाटर मिल जाए, ये भी इसी ज़मीन में फंसा होता है, धीरे धीरे नीचे जा रहा होता है और पेड़ों की जड़ें काफ़ी हद तक नीचे तक होती हैं, तो ये इसे कई काफ़ी पानी को वापस फिर एब्जॉर्ब कर लेती है। तो ये 200 लीटर बढ़ के हो गया आपका 400 लीटर के आसपास। अब ये 400 लीटर पानी जो भी आपने हज़ार छोड़ा उसमें से 200 ऊपर उड़ गया, 600 नीचे चला गया, तो छः दो आठ सौ और 200 लीटर आपका बह गया, यानी कि लगभग 20 परसेंट ही पानी है जो रन ऑफ में हो रहा है, लगभग 80 परसेंट वहीं पर लोकल में ट्रैप हो गया। अब इसमें क्या होगा कि ये 400 फिर बरसेगा, उसका फिर जो भी 20 परसेंट वो बाहर जाएगा और रिमेनिंग फिर साइकिल में जाएगा। तो कुछ बहुत बड़ा जो बल्क है पानी का वो लोकल ही फंसा रह जाता है।
तो ये एक रिजर्वायर का काम करता है। और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या है कि ये अगर रिजर्वायर जो पानी पूरी दुनिया में इस टाइप से फंसा था, अगर इसको हटा दोगे तो ये पानी कहाँ पहुँचेगा? फाइनली समुद्र में। तो समुद्र का जो टोटल लेवल है वो बढ़ने वाला है। तो इस एक रीज़न ये भी है ओशियन सी लेवल राइज करने का, समुद्र का जो लेवल है उसे बढ़ने का, कि जो लैंड बेस्ड जो रिजर्वायर थे, जो नेचुरल रिजर्वायर सिस्टम वाले थे, ये धीरे धीरे कोलैप्स हो रहे हैं। आगे चलते हैं। तो यहाँ पर अपना ये वाला पार्ट जो है वो हो गया सॉइल वाला। तीसरा पार्ट है अपना ये वाटर साइकिल से रिलेटेड है, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के कैसे फॉरेस्ट जो है वो अपनी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल पे इम्पैक्ट देते हैं। इसमें अपन को बहुत सारी चीज़ें देखने की ज़रूरत नहीं है, अपना काम है इससे जुड़ी हुई शब्दों को, टर्मिनोलॉजी को देखना। अपने क्वेश्चन उस टर्मिनोलॉजी से आने वाले हैं। पहला देखेंगे कि जैसे क्लाउड है, भाई मेघों ने तो बारिश कर दी। अब ये बारिश जब होती है तो आपको पता है कि अक्सर हम लोग पेड़ों के नीचे खड़े हो जाते हैं। जैसे ये पेड़ है, एक ट्री है, हम लोग अक्सर लोग इसके पेड़ों के नीचे खड़े हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी बूंदें गिरने वाली हैं वो तो सीधी सीधी ज़मीन पे आएंगी, तो आप गीले हो जाओगे। लेकिन पेड़ों पे जो बूंदें गिरने वाली होती हैं वो आप तक नहीं पहुँचेंगी। वो पेड़ में क्या होगा कि कोई पत्ती है उस पर गिरेगी, पत्ती फिर अपने डंठल के थ्रू मैन स्टेम है वहाँ तक पहुँचाएगी, फिर वो मैन स्टेम दूसरे स्टेम को जिससे वो जुड़ा है, फिर तीसरे को, और इस टाइप से लेके ये सब पूरा का पूरा पानी, ये जो मैन, इसका मैन स्टेम बोल सकते हो या बोल बोल सकते हो या ट्रंक बोल सकते हो, ट्रंक, इसके थ्रू उतारते हैं। तो आप देखोगे कि अगर आप पेड़ के नीचे बरसात में खड़े हो तो कुछ टाइम बाद, बरसात के आधे घंटे बाद पानी इस मैन पेड़ के थ्रू नीचे ज़मीन पर उतरने लगता है। अब यहाँ पर टर्मिनोलॉजी अपन को क्या-क्या ध्यान देना है कि ये जो पेड़ जो ऊपर से बरसात हो रही थी उसका वो हिस्सा जिसे पानी अपने पकड़ लेता है उसे बोलते हैं इंटरसेप्ट करना। और इंटरसेप्ट करने के बाद पानी का एक बड़ा हिस्सा जो है वो कुछ हद तो, जैसे अपना पानी में बाल्टी है, पानी उसमें हाथ डाल दोगे और निकाल लोगे तो पानी तब भी अपने हाथ के चारों तरफ लगा रहता है एडेसिव फोर्स की वजह से। वो तो इसमें भी लगा रहेगा पेड़ के, लेकिन कुछ पानी जो है वो स्टेम को फॉलो करते हुए नीचे आ जाएगा। इसको बोलते हैं स्टेम फ्लो। इस शब्द को ध्यान रखें, स्टेम फ्लो। दूसरा ये इंटरसेप्शन है, इसे याद रखें। अब यहाँ दो और इम्पोर्टेंट टर्म है, वो है इनफिल्ट्रेशन और परकुलेशन। अब स्टेम फ्लो के थ्रू भी क्या होगा, या नॉर्मल वे में भी समझ लो, ये एक ज़मीन है, यहाँ से बारिश हुई, या स्टेम फ्लो से भी, जो भी है, पानी अपना यहाँ ज़मीन पे आ गया और ऐसा दौड़ने लगा। ये पानी जो दौड़ता है इसको क्या बोलते हैं? रन ऑफ, यानी कि जो दौड़ के भाग रहा है, अपने से तो दूर ही जा रहा है, ऑफ जा रहा है, तो ये है क्या? रन ऑफ। चलो ठीक है, एक रन ऑफ आपने टर्म समझ लिया। कुछ पानी ऐसा होगा कि जो यहाँ से भी नीचे ज़मीन की तरफ इंटर कर रहा होगा। ये जो स्टार्टिंग में जो एंट्री एंट्री कर मारता है इसको बोलते हैं इनफिल्ट्रेशन। इस शब्द को ध्यान रखो, इन का मतलब वो एंट्री से है, इनफिल्ट्रेशन यानी कि जो छन्नी यानी कि फिल्टर होकर के अंदर चला गया। तो वाटर की एयर से मिट्टी के अंदर जो एंट्री की प्रक्रिया है इसको बोला जाता है इनफिल्ट्रेशन। कई बार आपने देखा होगा कि अगर हल्की बारिश हो जाए तो पानी बहता नहीं है, जो भी पानी गया वो सीधा का सीधा ज़मीन जो है वो सपोक लेती है, यानी कि वो पूरा का पूरा इनफिल्ट्रेट हो गया। जब वो कैपेसिटी से ज़्यादा हो जाए इनफिल्ट्रेशन की तभी वो रन ऑफ होगा। अब पानी सपोज यहाँ इनफिल्टर हुआ, अब इसके बाद क्या होगा? ऑब्वियसली ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से पानी जो है वो नीचे की तरफ मूव करने लगेगा। इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं परकोलेशन। परकोलेशन, परकोलेशन का मतलब क्या है? Downward, downward movement of water, downward movement of water. ये दोनों शब्द को ध्यान रखो, ये कई बार पूछे जा चुके हैं। वाटर की हवा से मिट्टी में जो एंट्री है उसे बोलते हैं इन्फिल्ट्रेशन, और मिट्टी के अंदर पानी जो है उसका जो डाउनवर्ड मूवमेंट है यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ सीधा सीधा जो मूवमेंट है उसे बोलते हैं परकोलेशन। तो यहाँ तीन शब्द मेनली हम लोग देख चुके हैं, एक तो स्टेम फ्लो, हाँ, इंटरसेप्शन भी देख लिया, फिर ये जो है एंट्री है इसे इन्फिल्ट्रेशन बोल दिया, फिर ये परकोलेशन हो गया। बाद में क्या होगा, ये धीरे धीरे जाते हुए अपना जो ग्राउंड वाटर है उसके साथ मिल जाएगा, और ऑब्वियसली ग्राउंड वाटर भी है वो धीरे धीरे मूव कर रहा होगा, जो भी आपकी नदी नाले झरने हैं उधर को। ये ऊपर क्या हुआ, run off, run off. Run off को भी कई बार दो शब्दों में बांट देते हैं, सरफेस रन ऑफ, कुछ जो सब, सब सरफेस होता है उसे sub surface, sub surface run off भी बोल देते हैं। ऊपर का रन ऑफ, नीचे का सब सरफेस रन ऑफ, और ये है जो ग्राउंड वाटर फ्लो है। ये सारी चीज़ें अपने को मतलब नहीं है, अपने लिए चार जो बेसिक चीज़ें थी, interception, stem flow, infiltration, percolation, ये चार शब्द आपको याद हो गए, अपना काम हो गया।
वाटर साइकिल में जनरली यही सब शब्द याद रखने थे। यहाँ स्टेम फ्लो को दोबारा से शो किया गया है कि कैसे जैसे बारिश हो रही है, पेड़ कुछ हद तक जो बारिश है उसे इकट्ठा कर लेते हैं और अपने मेन स्टेम के थ्रू ज़मीन पर उतारते हैं। इसको अपन मेजर कैसे करते हैं, ऐसा एक पाइप लगा देते हैं तो पानी उस पाइप को पकड़ करके सीधा उतरने लगता है। तो यहाँ पर अपन कट्टिए लगा के मेजर कर लेते हैं कि एक घंटे में कितना स्टेम फ्लो हो गया। अब अपना लास्ट पॉइंट है क्वेश्चन का कि ये जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है इससे क्वेश्चन क्या आते हैं अपने कि एक एक तरफ आपको बता दिया कि ये तो है फॉरेस्ट वाला एरिया, ये है एक नॉर्मल प्लेन या एग्रीकल्चर वाला एरिया। तो सपोज यहाँ पर भी 100 परसेंट बारिश हुई और यहाँ पर भी 100 परसेंट बारिश हुई या 100 100 लीटर की बारिश हुई। फॉरेस्ट क्या करेंगे, इन्हें जो भी पानी मिला, जो भी वाटर मिला, उसका लगभग ये 25 परसेंट जो वाटर है उसे तो, क्योंकि जैसे ऊपर गए इनकी जो पत्तियाँ हैं वो उन्हें पकड़ लेंगी, इंटरसेप्ट कर लेंगी और बहुत हद तक तो पानी है वो पत्तियों से वापस थोड़ी जैसी टेम्परेचर होगा वो पत्तियों से पानी वापस उड़ जाएगा। तो ये लगभग 25 परसेंट के आसपास वन फोर्थ जो वाटर है वो हवा से हवा में ही वापस लौटा देती है। फिर जो वाटर आया उसका कुछ ये रन ऑफ हुआ पाँच दस परसेंट, जैसे कि दस परसेंट के आसपास है वो रन ऑफ हो जाएगा इसका, और रिमेनिंग जो है वो ग्राउंड वाटर में इन्फिल्ट्रेट हो जाएगा। एक बेस लेके चल रहा है, इसमें और ज़्यादा अपन को मतलब है नहीं। जबकि एग्रीकल्चर वाले एरिया में क्या होगा, अगर कोई ऐसा एरिया जहाँ पर थोड़ी बहुत जैसे अपनी गेहूँ की फसल लगी हुई है, तो वो जनरली जो इंटरसेप्शन है उनका वो लगभग 10 से 15 परसेंट तक होता है, 15 परसेंट मान लो, और रिमेनिंग चीज़ें नीचे चलती रहेंगी। अगर कोई आपका प्लान खाली एरिया पड़ा है जहां आपने डिफॉरेस्ट कर दिया है, तो वहाँ पर इंटरसेप्शन कितना होगा, जीरो परसेंट, कोई वेजिटेशन नहीं तो किस बात का इंटरसेप्शन। तो अब आपके क्वेश्चन क्या बनते हैं, प्लेन एरिया, खाली एरिया जीरो परसेंट, खेतीबाड़ी यानी कि हल्की फुल्की वेजिटेशन है वो लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास, फॉरेस्ट है वो पच्चीस के आसपास। तो ये पच्चीस मतलब एक एवरेज है, कुछ डेंस फॉरेस्ट में ज़्यादा होता है, कुछ थोड़ा कम डेंस फॉरेस्ट है तो कम होगा। तो एवरेज अपना चलता है कि जो फॉरेस्ट वेजिटेशन है या फिर कहीं भी ग्रीनरी है ठीक ठाक, तो वो लगभग पंद्रह से लेके तीस परसेंट के आसपास जो टोटल वाटर जो आने वाला है उसे वो इंटरसेप्ट कर लेती है, उसे पकड़ लेती है और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा वो उसे इवेपोरेट भी करवा देती है। तो ये इंटरसेप्शन कितना है, पंद्रह से तीस परसेंट। अब इसके क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following, which of the statement are correct pertaining to forest influence? इनमें से कौन सा ऐसा जो सेंटेंस है वो सही है ये वनों के प्रभाव से संबंधित।
फॉरेस्ट इंक्रीज रेनफॉल, वन जो है वो रेनफॉल बढ़ा देते हैं, बिल्कुल लोकल रेनफॉल को प्रमोट करते हैं। फॉरेस्ट रिड्यूस ह्यूमिडिटी, नहीं भाई, लोकल में जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो तो फॉरेस्ट तो इवेपोरेशन कर करके इसे और बढ़ा देते हैं, जबकि रिड्यूस बोला मतलब ये सही नहीं है। फॉरेस्ट रिड्यूस विंड स्पीड, बिल्कुल हवा को कम करेंगे। Forest increase number of rainy days, बिल्कुल बढ़ा देंगे। अपने नॉर्मल एरिया है तो वहाँ पर केवल तब बरसात होगी जब मानसून होगा, और फॉरेस्ट एरिया में तो बिना मानसून के भी शाम की जो चार फोर ओ क्लॉक वाली रेनफॉल है वो हो ही जाती है। तो आंसर कौन कौन से सही है? ये सही है, ये सही है, ये सही। तो यहाँ पर देखेंगे वन, वन थ्री फोर्थ, ये वाला अपना आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The crown and other woody vegetation intercept what percentage of total precipitation. जो पेड़ों का जो ऊपर का क्राउन है, या फिर इन्होंने बोला कि जो छोटी मोटी जो भी अपनी वुडी जो काष्ठीय वेजिटेशन है वो टोटल जितना भी रेनफॉल है उसका लगभग कितने परसेंट एरिया को इंटरसेप्ट कर लेती है। प्रेसिपिटेशन जो भी ऊपर से गिर रहा है उसको कितने को इंटरसेप्ट कर लेती है। तो पंद्रह से तीस परसेंट हम लोगों ने एक एवरेज जो पढ़ा है उसी को लगा देना, बकाया की रेशियो उसके आसपास भी नहीं है जो कन्फ्यूजन कर सकें। और ये अभी का है, पिछले साल का ही पेपर है। The vertical movement of water inside the soil is called. पानी का वर्टिकल मूवमेंट, देखो कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में क्या डिफरेंस है। अच्छा आप एक बात बताओ, हेलीपैड होता है, हेलीपैड पे क्या लिखा होता है? ऐसा एच बना होता है और ऐसा गोल सा डंडा होता है, तो एच कैसा होता है? इस टाइप से। तो ये जो सरफेस है इसे बोलते हैं हॉरिजॉन्टल, और वी जो खड़ा होगा वो है वर्टिकल। तो यहाँ पर है डाउनवर्ड वर्टिकल मूवमेंट, यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ movement of water inside soil is called. मिट्टी के अंदर ऊपर से नीचे की तरफ जो पानी का मूवमेंट है उसे क्या बोलेंगे? तो उसे हम डाउनवर्ड मूवमेंट को बोलते हैं परकोलेशन। और अगर आपसे पूछा जाए कि वाटर की entry from air to soil उसे क्या बोलेंगे, तो वो रहेगा अपना इन्फिल्ट्रेशन। सीपेज वगैरह, ये टर्म जो है सीपेज, इसे गूगल ज़रूर कर लें, काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट टर्म है, अभी डिस्कस नहीं करेंगे लेकिन टर्म अच्छा है, इसे गूगल कर लो। When dense forest are clear cut, which of the following change of water cycle would most likely occurs. अगर कहीं घने जंगल हैं और आप उन्हें अगर साफ कर देते हो तो सबसे संभावित क्या हो सकता है आपकी जो लोकल वाटर साइकिल है उसके साथ? Surface water run off decrease, run, run off decrease, अगर आप पेड़ साफ कर दोगे तो वहाँ रन ऑफ जो है वो तो बढ़ने वाला है, डिक्रीज होने वाला नहीं है, तो ये सेंटेंस गया।
Evapotranspiration and precipitation increase, देखो प्रिसिपिटेशन तो जितना ज़्यादा घना जंगल उतना ज़्यादा फोर ओ क्लॉक, यानी कि प्रिसिपिटेशन तो इनको काटने पे, जंगल के काटने पे ये प्रिसिपिटेशन की रेट गिरेगी, जबकि यहाँ जंगल के काटने पे ये बढ़ाने के बोल रहे हैं, तो ये तो गलत हो गया। Evapotranspiration decreases and surface water run off, surface water run off increases, ये सेंटेंस सही है, इतना वाला part. Precipitation and annual stream flow decrease, इसका कोई मतलब नहीं है, प्रिसिपिटेशन जो है वो तो डिक्रीज होगा, वो सही है। Annual stream flow decrease, annual stream flow overall तो ये डिक्रीज ही होने वाला है। यहाँ पर है एवेपोट्रांसपिरेशन डिक्रीज, एवापोरेशन और ट्रांसपिरेशन है, तो इसका आंसर जो है वो सी भी सही है, लेकिन यहाँ एनुअल स्ट्रीम फ्लो जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, इसका सेंटेंस थोड़ा फिट नहीं बैठता है, क्योंकि यहाँ एवरेज अगर साल का देखा जाए, एनुअल स्ट्रीम की बोल रहा है, साल भर का तो घट ही जाएगा, क्योंकि जहाँ ज़्यादा रेनफॉल होती है वो साइकिल बनती रहेगी, ठीक है। तो ये शायद घटना बढ़ना जो भी हो सकता है, बट इसमें, इसमें कन्फ्यूज़न है, लेकिन मेरे हिसाब से जब इसमें दोनों ऑप्शन में मैं हूँ तो मैं सी के साथ जाऊँगा, क्योंकि वो थोड़ा सीधा सीधा बैठ रहा है। अदरवाइज इसको मुझे एक बार देखना पड़ेगा कि किस एंगल से ये चल रहा है। Which of the, which of this component decrease when site is deforested? कौन सा कंपोनेंट है जो घट जाएगा अगर अपन वो कोई साइट है उसे क्लियर कर दिया जाए। सॉइल इरोजन ये तो बढ़ जाएगा, रन ऑफ बढ़ जाएगा, सॉइल की जो ह्यूमस है वो घट जाएगी, लाइट इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, तो अपना आंसर आ जाएगा सी। यहाँ पर अपना ये वाला जो पार्ट था influence of forest over their environment, ये अपना कंप्लीट हो जाता है, इसमें और ज़्यादा चीज़ें अपनी है नहीं।